नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, इस समय पूरी दुनिया का ध्यान भारत पर है। सभी देश यही कह रहे हैं कि भारत के पास ऐसा कौन सा जादुई चिराग है जिससे कि ये चमत्कार हो रहे हैं। इनकी ऐसी कौन सी रणनीति है जिन्होंने ये कारनामा कर दिखाया है। और देखिए, उनका सवाल पूछना जायज है, क्योंकि आप स्क्रीन पर देखिए, ये पिछले एक महीने का डाटा है। पिछले एक महीने के दौरान 50 से ज्यादा ऐसे देश हैं जहां पर महंगाई 10% से लेकर 500% तक बढ़ी है। उनमें से मैं आपको टॉप 20 के रिकॉर्ड दिखा रहा हूं। और अगर आपको लग रहा है कि इसमें तो सिर्फ अफ्रीका के देश हैं, एशियन देश हैं, तो ऐसा नहीं है। स्क्रीन पर आप देखिए, ऑस्ट्रेलिया में महंगाई ने 30 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। इतना ही नहीं, अमेरिका की जो जीडीपी है पिछले छह महीनों से लगातार माइनस में जा रही है, घट रही है और टेक्निकली अमेरिका एक मंदी में जा चुका है। लेकिन जैसे ही यह घोषणा हुई, अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने मंदी की परिभाषा ही बदल दी, जिससे कि लोग ये ना कहें कि अमेरिका एक आर्थिक मंदी में फंस चुका है। लेकिन देखा जाए तो दुनिया के हर एक देश की हालत खराब है। इसी बीच एक बहुत बड़ी रिपोर्ट आती है। रिपोर्ट यह है कि भारत का जो विदेशी मुद्रा भंडार है, Forex रिजर्व, वो प्लस में चला गया है। स्क्रीन पर आप देखिए, पिछले एक हफ्ते के दौरान भारत का विदेशी मुद्रा भंडार दो दशमलव एक तीन पांच बिलियन डॉलर बढ़ा है। ये कितनी बड़ी रकम है? लगभग अट्ठारह हजार करोड़ रुपए बढ़ा है सिर्फ एक हफ्ते में। और चौंकाने वाली बात इसलिए है क्योंकि पिछले दो महीनों से लगातार भारत का विदेशी मुद्रा भंडार घट रहा था। ये 640 अरब डॉलर से 570 अरब डॉलर पर आ गया था, लेकिन दोबारा फिर से लगभग 574 अरब डॉलर पर वापस आ चुका है। यानी कि एक तो इसने घटना बंद कर दिया, उल्टा ये बढ़ चुका है। और हैरानी की बात इसलिए है क्योंकि इस समय आरबीआई भारी मात्रा में डॉलर खर्च भी कर रही है, क्योंकि उनका चैलेंज ये है कि जो भारतीय रुपया है उसे डॉलर के मुकाबले ज्यादा ना गिरने दिया जाए। और इसका रिजल्ट भी मिला है। स्क्रीन पर आप देखिए, पिछले एक हफ्ते के अंदर भारतीय रुपया डॉलर के मुकाबले 80 से कम आया है। एक बार को तो ये 78 पर भी पहुंच गया था और इस समय इसने संतुलन बना के रखा हुआ है उनासी रुपए के आसपास। इसके अलावा दुनिया इसलिए भी हैरान है कि भारत के अंदर जो मंदी है वो दुनिया भर से बहुत कम है। यहां तक कि ब्लूमबर्ग ने यह भी कह दिया है रिपोर्ट जारी करके कि भारत में आर्थिक मंदी आने के चांस जीरो परसेंट है। और इसी को देखकर दुनिया के शक्तिशाली देशों के भी तोते उड़े हुए हैं। वो ये कह रहे हैं कि जी भारत का जो रुपया है वो डॉलर के मुकाबले बहुत ही कम गिरा है, भारत का जो खजाना है, विदेशी मुद्रा भंडार है, वो भी बढ़ रहा है। इसके अलावा भारत में जो महंगाई है वो भी काफी हद तक अंडर कंट्रोल है। इसके अलावा चौथा फैक्टर और है कि भारत में मंदी आने के भी चांस नहीं है। तो ऐसा भारत कैसे कर सकता है, ये आपके भी मन में सवाल होगा। मैं आपको इसका जवाब देता हूं।
दरअसल पहला फैक्टर ये है कि भारत रुपये को कंट्रोल कर रहा है और इसके लिए आरबीआई मार्केट में डॉलर को रिलीज़ कर रही है, जिससे कि डॉलर की सप्लाई अच्छी खासी बनी हुई है। और आप जैसा कि जानते हैं कि जिस चीज़ की सप्लाई ज़्यादा होती है ना, उसकी वैल्यू कम होती चली जाती है। इसीलिए पिछले कुछ दिनों में डॉलर के मुकाबले रुपया संभला है। लेकिन जैसे ही हम डॉलर रिलीज़ करते हैं मार्केट में, हमारा विदेशी मुद्रा भंडार गिरता है। अब उसे बढ़ाने के लिए सरकार ने दो कदम उठाए हैं। पहला ये कि हम रूस और इराक से सस्ता तेल खरीद रहे हैं, जिससे कि हमारा जो क्रूड ऑयल का बिल है वो कम आता है और हमारे खजाने से डॉलर कम खर्च होता है। दूसरा बड़ा कारण ये होता है कि इससे हमारे यहाँ पर पेट्रोल डीजल के दाम अभी लिमिट में है, क्योंकि आपको बता दूँ कि अगर भारत रूस और इराक की बजाय ज़्यादा तेल सऊदी से खरीदने लगे ना, तो हमारे यहाँ पर पेट्रोल डीजल के दाम 130 को पार कर जाएँगे बड़े इजीली। लेकिन भारत रूस इराक से ज़्यादा तेल खरीद रहा है, इसलिए तेल के दाम अभी स्थिर हैं और इससे महँगाई भी स्थिर है। इसके अलावा तीसरा सबसे बड़ा काम यह हुआ है कि पिछले कुछ हफ्तों में जो एफ़ हैं, यानी कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, यानी कि जो विदेशी निवेशक हैं, उन्होंने भारतीय मार्केट में दबाकर पैसा लगाया है। और जो विदेशी निवेशक होते हैं ना, ये डॉलर भारत सरकार को देते हैं, भारत सरकार से रुपया लेते हैं और उससे शेयर मार्केट में खरीदारी करती है, जिससे कि भारत का खजाना बढ़ता है। इसके अलावा चौथा कारण है भारत का एक्सपोर्ट। पिछले कुछ समय में भारत का एक्सपोर्ट बढ़ा है, क्योंकि भारत पेट्रोलियम प्रोडक्ट ज़्यादा एक्सपोर्ट कर रहा है। मतलब हम सस्ता तेल रूस इराक से लेते हैं और उससे फिर रिफाइन किया हुआ पेट्रोल डीजल अपने पड़ोसी देशों को बेचकर उससे भी पैसा कमाते हैं। यानी कि ओवरऑल देखें तो कई सारे कठोर कदम भारत सरकार ने उठाए हैं, जिस वजह से ओवरऑल भारत की Economy बहुत ज़्यादा हेल्दी है। वहीं अंत में मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप में से जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा ऐसी ही ज़बरदस्त खबरों के लिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.